कहते हैं करत करत अभ्यास के जड़मति हो सुजान, रसरी आवत जात ते सिल पर परत निशान। मतलब मेहनत इतनी ज़ोरदार कीजिए कि पत्थर पर भी जो है निशान पड़ जाए, और वही मेहनत निकल कर सामने आया है। और मेरे बगल में जो शख्स हैं इनका नाम kaushal kishore है, चतरा के लावालंग गांव के रहने वाले हैं और इनकी सफलता की कहानी आप सुनेंगे तो दंग रह जाएंगे। और ख़ास करके वे युवा जो आज के दौर में नौकरी रोज़गार की तैयारी करते करते ऊब चुके हैं, और ख़ास करके के झारखंड में जो नौकरी लेने, परीक्षा करवाने, फिर रिजल्ट प्रकाशित करने की लगातार लड़ाइयाँ लड़ रहे हैं। kaushal kishore ने फ़िलहाल UPSC की दो दो परीक्षा में एक साथ सफलता हासिल की है। एक में ऑल इंडिया 20 रैंक लाया है और दूसरे में ऑल इंडिया 32 रैंक लाया है। लेकिन उससे पहले ये सेंट्रल गवर्नमेंट के मिनिस्ट्री ऑफ ट्राइबल में ऑलरेडी जॉब कर रहे हैं, झारखंड में ही इनकी पोस्टिंग है। तो एक साथ आखिर इतनी सफलता कैसे इन्हें मिल रही है, इसी मसले पर बात करेंगे। कौशल, पहले तो बहुत बधाई आपको।
धन्यवाद सर। वही है, आपने जिस तरह से अभी शुरुआत की तो वही है, पहले का ही मेहनत का परिणाम अभी बोलेंगे कि पहले का जो इतना मेरा छः सात साल का जो मेहनत रहा उसी का अभी फल मिल रहा है एक तरह से। तो बोला जाता है ना कि मेहनत करो फल की चिंता नहीं करो, तो मैं एक तरह से लगातार मेहनत कर रहा था, डिसिप्लिन वे में कर रहा था, तो कहीं ना कहीं वही है कि ईश्वर की भी इच्छा हुई कि अब इसको दे देना चाहिए फल।
हम्म। हम्म।
तो जब फल मिल रहा है तो एक साथ मिल रहा है। और ये दोस-, दूसरा सप्ताह है मेरा अभी इंटर, दूसरा UPSC का इंटरव्यू क्लियर किया हुआ, रिजल्ट आया हुआ।
हम्म।
तो मतलब यही है एक साथ, तो वही मैं खुद को लकी फील कर रहा हूँ कि मतलब अभी एक साथ मेरे पास तीन तीन जॉब है। और एक बार ये था कि मतलब, मतलब इससे पहले तो यही था कि मेरे पास जॉब ही नहीं था, तो वही है।
हम्म। मतलब आप समझिए कि एक समय लंबे समय तक जॉब के इंतज़ार में दिल्ली के गलियों में लगातार घूम घूम कर परीक्षा की तैयारी कर रहे थे, खुद पढ़ रहे थे और दूसरे जरिए से कमाई करके अपने पढ़ाई का खर्च भी उठा रहे थे। और इस दौरान फिर एक बार एक साथ जो है इतनी सफलता मिली है। मैं पूरी बात भी नहीं बता पाया, दो दो UPSC में एक बार सफलता मिली है और उससे पहले अभी झारखंड में जो जेपीएससी सिविल सर्विसेज की परीक्षा हुई है उसका इन्होंने अभी मुख्य परीक्षा लिखा है, उससे पहले इंटरव्यू तक पहुंचे थे। सीडीपीओ की जो परीक्षा अभी चल रही है उसका भी मुख्य परीक्षा इन्होंने लिखा है, रिजल्ट का इंतज़ार है। और अभी ये प्रिंसिपल इंचार्ज के तौर पर एकलव्य विद्यालय में काम कर रहे हैं जो मिनिस्ट्री ऑफ ट्राइबल के अंतर्गत आता है।
बिल्कुल। जी जी।
तो मतलब आप क्या करना चाहते हैं?
नहीं, वही है, शुरुआत से तो वही था कि छोटे जगह से इतना, आप जान रहे हैं लावालंग बहुत उग्रवाद प्रभावित क्षेत्र है, तो वहाँ से बाहर मेरे पिताजी मतलब अपने गांव के पहले सरकारी नौकरी पाने वाले व्यक्ति थे, तो वहाँ से मेरी जर्नी शुरू हुई। फिर धीरे धीरे उनको देखा तो उनके टैलेंट को देख के उनको सर्व शिक्षा अभियान के तहत काम दिया गया।
हम्म।
फिर बिहार शिक्षा परियोजना उस वक्त था, अपना झारखंड अलग होने से पहले, तो वहाँ भी स्टेट कोऑर्डिनेटर, फिर डिस्ट्रिक्ट कोऑर्डिनेटर बहुत रूप उन्होंने किया।
हम्म।
झारखंड के एनसीईआरटी में भी उन्होंने काम किया हुआ है।
अच्छा।
तो उनका हमेशा जुड़ाव देखता था एडमिनिस्ट्रेटर से, डीसी से मिलना, डीएसी से मिलना, एजुकेशन ऑफिसर, और उनको भी गाड़ी मिला हुआ था सर्व शिक्षा अभियान के तहत स्कूल विजिट करने का।
हम्म।
तो मैं पूछा करता था कि अधिकारी क्या होते हैं, क्या करते हैं, कैसे क्या होते हैं। तो बोले कि अधिकारी समाज में बहुत बड़ा इम्पैक्ट वो क्रिएट करते हैं, चाहे शिक्षा के क्षेत्र में हो, स्वास्थ्य के क्षेत्र में हो, इंफ्रास्ट्रक्चर के क्षेत्र में हो। तो खुद मैं बचपन में देखा कि कितना इंफ्रास्ट्रक्चर का अभाव है और उस वजह से एजुकेशन में पिछड़ापन है, स्वास्थ्य में पिछड़ापन है। तो मेरे अंदर शुरू से ललक था कि मुझे एक मतलब सिविल सेवक बनना है।
हम्म।
अभी तक तो नहीं हो पाया, लेकिन जर्नी जारी है मेरा।
हम्म।
लेकिन वही है कि अधिकारी बनना था, तो वही है कि हाँ हाँ अब अधिकारी तो बन गया हूँ, लेकिन वही है कि अभी लिमिटेड स्कोप में अभी मुझे काम करना है।
हम्म। अधिकारी तो बनने जा रहे हैं, बन गए हैं।
फिर वही है कि अगर जेपीएससी के माध्यम से हो जाए, UPSC के माध्यम से आईएएस मिल जाए या डिप्टी कलेक्टर हो जाए, तो ये मैं बड़ा बड़ा इम्पैक्ट क्रिएट कर पाऊँगा सोसाइटी में।
नहीं तो सवाल वही है कि चतरा के का लावालौंग गांव जो एक समय बहुत घोर नक्सल प्रभावित इलाका था, तो वहाँ से निकलकर आप दिल्ली तक कैसे पहुँचे? क्या ज़्यादातर पढ़ाई आप चतरा में रहकर किए कि सीधा दिल्ली बचपन में ही चले गए?
नहीं, ज़्यादातर वहीं हुआ। दसवां तक मैं वहीं पढ़ा हूँ, मतलब वहीं पढ़ा हूँ विद्या, हाँ हाँ मैट्रिक वहीं से किया हूँ।
हम्म। मैट्रिक किए वहीं से।
फिर प्लस टू मैं रांची से किया था, डीएवीएल से।
हम्म।
फिर ग्रेजुएशन मेरा विनोबा भावे यूनिवर्सिटी से ही है। तो मतलब माँ भद्रकाली कॉलेज, ये भी चतरा में ही है।
ग्रेजुएशन किससे किए थे? मतलब सब्जेक्ट क्या था?
सब्जेक्ट ज्योग्राफी है।
अच्छा।
हाँ, और ज्योग्राफी मेरा बैकग्राउंड ही था, और ज्योग्राफी में लिया ही था कि सिविल सर्विसेज में मेरा एक परीक्षा, मुख्य परीक्षा में ये विषय होगा।
हम्म।
तो ये सब मेरा मतलब माइंड में चल रहा था, तो उसी तरह से मैं प्रिपरेशन भी कर रहा था। फिर 2016 में वैकेंसी आई ग्रेजुएशन होते ही झारखंड जेपीएससी का, तो सिक्स जेपीएससी भी दिया था।
हम्म।
तो वही है, विवाद काफ़ी हुआ था। फर्स्ट रिजल्ट सेकेंड रिजल्ट आपको याद हो तो तीन रिजल्ट हुआ था पीटी का ही उसमें।
हम्म।
तो वो सब चक्करों में फंस के मेरा मेंस का रिजल्ट नहीं हो पाया।
हम्म।
फिर सेवन जेपीएससी का आया, फिर बीच में सिविल सेवा कहीं देता रहा, तो उधर भी स्ट्रगल करते रहा। फिर इधर फोकस हो गया जब सेवन जेपीएससी आया, तो लास्ट टाइम इंटरव्यू तक गया मैं, तो कुछ मार्क्स से रह गया फाइनली।
हम्म। हम्म। हम्म।
फिर मन में ये था कि यार कि प्लान भी कुछ रखना है, और मैं सबसे यही कहना चाहूँगी प्लान भी होना चाहिए। कम से कम हम हम जैसे जो बैकग्राउंड से आते हैं, क्योंकि मेरे फादर 2017 में रिटायर कर गए थे, तो हमको फाइनेंशियली इंडिपेंडेंट भी होना था, तो इसलिए मैं प्राइवेट जॉब भी कर रहा था। ऐसा नहीं, मैं जो इंटरव्यू दिया हूँ, ये किया, मतलब जो निकला निकाला हूँ वो जॉब में रहते हुए मैं किया हूँ। मैं वर्किंग प्रोफेशनल था प्राइवेट में, तो मैं कर रहा था, खुद प्रिपरेशन भी कर रहा था, मेंटरिंग भी कर रहा था बच्चों को I S P C S के लिए।
हम्म। हम्म। हम्म।
इससे पहले कंटेंट में काम करता था, धीरे धीरे मेरा प्रमोशन होते थे, मेंटरिंग में हो गया।
मतलब बहुत आसानी से ये सफलता नहीं मिली।
हाँ हाँ, आसान आसानी से नहीं मिली, तो प्राइवेट में भी स्ट्रगल किया। फिर एक टाइम ऐसा हुआ कि मैं बायजू में टॉप परफॉर्मर में हो गया था, कि मेंटरिंग में हंड्रेड परसेंट मुझे मिलती थी, उसका आता था कि बच्चों का फीडबैक इतना अच्छा होता था। फिर फिजिक्स वाला में ज्वाइन किया, तो इस तरह से मतलब जर्नी जारी रही और उसी जर्नी के साथ साथ मैं ये सब एग्ज़ाम निकाला हूँ। तो लेकिन एक बार आपका बेस बन जाता है तो उसके बाद आपके लिए चीज़ें मतलब आसान हो जाती है। तो वही था कि मेरा पहले का जो मेहनत था वो रिजल्ट में परिणत होते गया धीरे धीरे।
हम्म।
तो यही है। तो मैं
तो अभी पढ़ाई जारी रहेगी, परीक्षा और देंगे?
जी अभी तो UPSC का अटेम्प्ट है, तो अभी मैं अभी आईएएस के लिए तो करूँगा ही मैं, उसके लिए देना है।
हम्म। तो अभी जो अब UPSC की जो दोनों परीक्षाएँ हुई है उसके बारे में बताइए, किस किस परीक्षा में सफलता हासिल किए, और दूसरा कि इसकी तैयारी करने के लिए जो स्टूडेंट देख रहे हैं वो क्या करें, कौन सा सब्जेक्ट आपका था, क्या था, कैसे फोकस करके पढ़ाई की?
इस देखिए UPSC बहुत मतलब सिस्टमेटिक ढंग से चलता है, तो कोई भी एग्ज़ाम लेता है तो सिलेबस जारी करता है।
हम्म।
तो इसका भी था यू है ना, तो इसका भी सिलेबस जारी किया हुआ था, तो डिफाइन सिलेबस होता है, तो उस सिलेबस के अनुरूप अनुरूप हाँ दोनों एक है UPSC ईपीएफओ का है।
पहले दोनों परीक्षा के बारे में बता दीजिए। हाँ। हम्म।
ईपीएफओ श्रम मंत्रालय के अंतर्गत ऑर्गेनाइजेशन है, मतलब बहुत बड़ा ऑर्गेनाइजेशन है, जैसे पीएफ वगैरह जो कटता है सब।
मतलब गवर्नमेंट एम्प्लॉय का पीएफ या प्राइवेट एम्प्लॉय का भी जो कटता है।
हाँ बिल्कुल बिल्कुल, ये पीएफ और एक ई ईएसआईसी है, वो भी ऑर्गेनाइज सेक्टर का ही जो वर्कर्स होते हैं, हाँ हाँ उनका जैसे कि मेडिकल अलाउंस देना या फिर एक्सीडेंटल अलाउंस हो जाता है, वो बेनिफिट जितने भी तरह का होते हैं वो ई एस आई सी देता है और ई पी एफ ओ की तरफ पी एफ वगैरह करता है।
हम्म। मतलब जिससे इलाज होता है सरकार। हम्म हम्म।
तो दोनों ऑर्गेनाइजेशन श्रम मंत्रालय के अंतर्गत होते हैं। तो इसी के अंतर्गत जे टी ओ या राजभाषा अधिकारी का निकला हुआ था पोस्ट दो हज़ार तेईस में, तो उसी में मतलब UPSC के तरफ से निकला हुआ था।
हम्म।
तो शुरू से UPSC का मैं एग्ज़ाम दे ही रहा था, स्ट्रगल कर ही रहा था, तो मौका मिला मुझे कि UPSC के थ्रू इस बार होना है, तो और दो दो एक ही साथ एग्ज़ाम आ गया था, ईपीएफओ और ई एस आई सी का दोनों।
हम्म। हम्म।
तो मुझे लगा कि इस मौके को नहीं भुनाना है।
हम्म।
और झारखंड में स्ट्रगल मैं कर ही रहा था, झारखंड में भी, क्योंकि टाइम से हो नहीं रहा था चीज़ें, यहाँ भी वैकेंसी नहीं आई थी 2022 के, तब तक जेपीएससी की भी वैकेंसी नहीं आई थी यहाँ पे।
हम्म।
तो मैं सोचा कि इस अवसर को नहीं भुनाना है, काफ़ी स्ट्रगल हो गया, तो एक पॉजिटिव माइंडसेट के साथ मैं लग गया। फिर दोनों का सिलेबस देखा, उसके बाद सिलेबस के अनुरूप बुक बुक ढूंढा, सीनियर का सलाह लिया, उसके बाद फिर यूट्यूब यूट्यूब हो गया। यूट्यूब भी आजकल अच्छा माध्यम है अगर सही रूप से प्रयोग करें। फिर गूगल है, उसके बाद नोट्स बनाएँ, फिर प्रॉपर उसका एग्ज़ाम के पहले फिर अच्छे से मतलब रिवाइज किया, फिर एग्ज़ाम दिया, एग्ज़ाम हो गया, रिटेन क्लियर हो गया। उसके बाद फिर इंटरव्यू के लिए इंटरव्यू के लिए भी मैं कोई मॉक इंटरव्यू नहीं दिया हूँ, क्योंकि मैं वर्किंग अभी था और मेरा ये इंटरव्यू हुआ है अगस्त में और मैं जॉब में था, और वो भी हटगमरिया में, चाईबासा में।
हम्म। हम्म। मतलब कहीं इंटरव्यू का प्रैक्टिस नहीं किए?
मतलब नहीं नहीं, सारंडा में कहाँ आपको सुविधा मिलेगी, सारंडा में मैं पोस्टेड हूँ, तो वहाँ पे
तो इंटरव्यू का कोई दिलचस्प किस्सा सुनाइए जो ऐसा सवाल हो जो बताया जा सके।
हाँ, वो झारखंड का वो बिरसा मुंडा पे सवाल करना चाह रहे थे, तो इनडायरेक्टली वो पूछ रहे थे कि कौन ऐसा महान मतलब व्यक्ति है झारखंड के जो जिनके नाम पे स्टेडियम है, जिनके नाम पे मतलब अंतर्राष्ट्रीय रूप से वो विख्यात हैं।
हम्म। संसद में भी तस्वीर लगी है सर।
हाँ, संसद में भी तस्वीर लगी है।
हाँ। हम्म।
तो मुझे क्लू इतना ही चाहिए था, इतना तो मैं ऑलरेडी जेपीएससी का भी इंटरव्यू दिया था, तो मुझे लगा कि हाँ ये बिरसा मुंडा ही पूछ रहे हैं, तो मैंने दे दिया।
हम्म।
तो बोले कि हाँ सही है आपका। तो फिर उसके बाद फिर झारखंड के बारे में फिर एक बार पूछे कि पाँच पाँच सेंटेंस में आप झारखंड को डिफाइन कीजिए, तो वो सब मैंने डिफाइन किया अच्छे से।
हम्म।
फिर जो अपना कोर जो अपना है राजभाषा अधिकारी से रिलेटेड कुछ संबंधित सवाल पूछा गया कि राजभाषा रूल्स को आप कैसे इम्प्लीमेंट करोगे। सो हिंदी हिं, हिंदी क्यों पिछड़ रहा है, हिंदी साउथ इंडियन मतलब स्टेट में क्यों नहीं प्रमोट हो रहा है, तो उसके लिए क्या करेंगे प्रमोशन के लिए। तो इस तरह से सवाल किए गए मुझे और मतलब कंफर्टेबली मुझे लगा कि मैं आसानी, क्योंकि मैं प्रिपरेशन भी नहीं कर पाया था, मेरा थोड़ा हेल्थ इशू भी चल रहा था, इसलिए मैं प्रिपरेशन भी नहीं कर पाया था और मॉक इंटरव्यू तो दिया ही नहीं था।
हम्म।
लेकिन मुझे लगा कि एक जॉब जब आपके पास होता है तो थोड़ा कॉन्फिडेंस भी होता है, तो मुझे लगा कि चलो नहीं होगा तो है ना मेरे पास जॉब, तो ये ये सेंस ऑफ सिक्योरिटी थी मेरे अंदर, तो शायद इस वजह से अच्छा परफॉर्म भी कर पाया।
हम्म। तो यूपीएससी सिविल सर्विसेज की परीक्षा की तो खूब चर्चा होती है, रिजल्ट आते हैं तो देश भर में जश्न का माहौल हो जाता है। ये दोनों जो परीक्षा है इसके सब्जेक्ट के बारे में बताइए। जैसे आप तो बताइए स्पेशल पेपर आपका ज्योग्राफी ही होगा, उसके अलावा और क्या-क्या सब्जेक्ट होते हैं, चुनना कौन चाहिए?
देखिए मतलब यूपीएससी सिविल सर्विसेज में मतलब ट्रेंड होता है एक्चुअली।
हम्म।
तो अभी जैसे पहले था कि ज्योग्राफी जब हम लोग स्टार्ट किए थे तो ज्योग्राफी बहुत ही स्कोरिंग सब्जेक्ट होता था।
हम्म।
अब है कि अब समय के साथ जैसे ये पी एस I R हो गया, political science and international relation, ये हो गया, अभी इसमें अच्छा रिजल्ट आ रहा है, सोशोलॉजी से अच्छा रिजल्ट आ रहा है। तो समय के साथ, और मैं भी खुद समय के साथ चेंज कर दिया हूँ। अभी मुझे प्रिपरेशन करना होगा तभी हिंदी साहित्य के थ्रू मैं प्रिपरेशन कर रहा हूँ, क्योंकि अभी मैं राजभाषा हिंदी से ही संबंधित है, तो मैं हिंदी अधिकारी, वो हिंदी अधिकारी भी बोलते हैं इसको, तो आप मतलब हिंदी साहित्य के साथ मैं प्रिपरेशन, क्योंकि हिंदी साहित्य से बहुत सारा सिलेक्शन हो रहा है।
हम्म। राजभाषा, हाँ। हम्म।
तो समय के साथ बदलाव भी करने की ज़रूरत है, ये नहीं कि रिजिड माइंडसेट के साथ लगे हुए हैं फिर आप सफलता से दूर होते जाएंगे। समय के बदलाव के साथ आपको चेंज लाना पड़ेगा अपने आप में, तब आप सफल हो पाएंगे।
तो ग्रेजुएशन के बाद ही आपका फोकस यूपीएससी की तरफ हो गया था?
जी, वो स्टोरी मैंने बताया अपना बैकग्राउंड, तो मतलब एक था बैक ऑफ द माइंड था कि मुझे करना है, वो करना है शुरू से।
हाँ। हम्म।
तो ग्रेजुएशन होते होते मैं मैगजीन वगैरह लिया करता था, प्रतियोगिता दर्पण में सक्सेस स्टोरी आती थी, I S P C S जो भी टॉपर होते थे, तो मैं पढ़ा करता था कि उनमें क्या क्या है, और जो स्पेसिफिक जो क्वालिटी होती थी वो नोट डाउन भी किया करता था मैं कि क्या विशेष गुण होते हैं।
अच्छा। हम्म। आती थी। हम्म। अच्छा।
तो इसीलिए थोड़ा ये रहा कि दिल्ली जहाँ के भी मैं ज़्यादा भटकाव की और नहीं बढ़ पाया, क्या कि थोड़ा एक रहता था कि डिसिप्लिन रह गया थोड़ा सा, वो चीज़ें आपके पास हो, नोट डाउन हो, तो कहीं भी भटकाव की स्थिति होती थी तो मैं देख लेता था।
हम्म। हम्म। हम्म।
और जब बोर होता था मेरे मुझे आर्टिकल राइटिंग का बहुत शौक था, तो टेंथ इलेवन ट्वेल्थ में भी मेरा मैगजीन में छपता था हिंदी आर्टिकल राइटिंग में, तो वो भी मैं इंटरव्यू में दिखाया हूँ जो छपा था, तो उससे भी इम्प्रेशन मेरा अच्छा गया कि
हम्म। हम्म। आप अपने गांव के पहले यूपीएससी पास करने वाले हैं?
जी, वहाँ का फ़ायदा लिया हुआ मैं पहला हूँ जो यूपीएससी पास किया हूँ। ये मतलब गांव के या वहाँ प्रखंड का होगा कि हाँ जी हाँ सब खुश हैं, घर परिवार प्रखंड सारे खुश हैं।
हम्म। पूरा वहाँ तो जश्न का माहौल होगा।
<laughs> चतरा।
मीडिया में मैं देखा कि इंटरव्यू भी चल रहा है आपका लगातार।
जी जी हाँ एक जी एक दो जगह हुआ है अभी इंटरव्यू, लेकिन यहाँ यहाँ ज़्यादा वही है।
कई जगह। हाँ। हम्म। <laughs> क्या कहना चाहेंगे स्टूडेंट को जो देख रहे हैं, कैसे फोकस करके पढ़ाई करें तब, जबकि झारखंड में समय पर परीक्षाएं नहीं होती, तो सेंट्रल की जो परीक्षाएं समय पर होती है उसको कैसे आ, एक रूटीन में डालकर उसका फॉर्म फिलअप करें, तैयारी में लगें और सफलता हासिल करें?
सबसे पहले मैं बोलूँगा कि जो लिमिटेड चैनल है, जैसे आपका चैनल भी बहुत स्टूडेंट फ्रेंडली रहता है, तो मतलब लिमिटेड इसी तरह से एक आप लिमिट सेट कर दीजिए कि मुझे लिमिटेड चैनल ही देखना, उसी पे फोकस करना है। पढ़ाई से रिलेटेड भी अभी हज़ारों चैनल हो गए हैं, तो आपके लिए जो सूटेबल होता है उस चैनल को फॉलो कीजिए।
हम्म।
मान लीजिए कि अब मुझे ये एडिटोरियल डिस्कशन सुनना है यूपीएससी प्रिपरेशन के लिए, मुझे बैजू का चैनल अच्छा लग रहा है तो मैं उसको फॉलो करूँगा।
हम्म।
किसी और कोचिंग का है तो आप आपके लिए वो समझदारी हो, समझ आ रहा है तो आप वो फॉलो करो। लेकिन ये नहीं कि हाँ कौशल बैजू वाला फॉलो कर रहा था आप बैजू वाला भी देखो फिर दूसरे वाला भी देखो, तो इस तरह से भटकते रह जाओगे। तो एक क्योंकि यूट्यूब और सोशल मीडिया में भटकाव ज़्यादा है, तो इससे आपको लिमिट आपको सेट करना पड़ेगा, प्रायोरिटी सेट करना पड़ेगा।
हम्म।
एक बार प्रायोरिटी सेट कर लीजिए, उसके अनुरूप आप चलिए तो सफलता आसानी से मिलेगी। भटकाव ज़्यादा हो गया तो आपको एक लिमिट में चलना पड़ेगा, नहीं तो आप टाइम वेस्ट करते रह जाएंगे, समय लगते जाएगा।
हम्म।
और फिर वही है, हम लोग भी तो सीखे हैं, कोई गाइड करने वाला नहीं था, कोई अपने ऊपर कोई अधिकारी भी नहीं था अपने फैमिली से ये सब, तो हम लोग तो गलती कर कर से सीखे हैं। लेकिन हम लोग जो सबक लिए हैं उससे यही लिए हैं कि भटकाव से बचना है तो सक्सेस आप जल्दी पाओगे।
हम्म। हम्म। तो बिल्कुल सफलता पाना है तो भटकाव से बचना है और इसी तरह कड़ी मेहनत करना होगा, तभी यूपीएससी, जेपीएससी और जितनी परीक्षाएं हैं आप जितने में बैठेंगे एक साथ वो लेवल आ जाएगा कि एक साथ सभी परीक्षाएं आप क्रैक करने लगेंगे और उसमें इसी तरह सफलताएं लगातार मिलती रहेगी। शुक्रिया।
डॉक्टर डॉक्टर डॉक्टर!
अरे कोई डॉक्टर यहाँ नहीं मिलेगा।
पर जेएमएम वालों ने तो कहा था हेल्थ सेंटर में डॉक्टर, नर्स, दवाई सब मिलेगा। तुमको मिला क्या?
हमको भी नहीं मिला। हमें तो नहीं मिला, आपको मिला क्या?
हमें तो नहीं मिला, आपको मिला क्या?
इन्हें तो डॉक्टर दवाइयां कुछ नहीं मिला। आपको मिला क्या?
The followup.in. Like, share, and subscribe. www.thefollowup.in.